2023 में अगर बात करें कुछ ऐसे शेयर जो multi penny stock, multi bagger penny stock जो यहाँ पर बात करें कंपनी ढाई सौ परसेंट से आपकी 2023 में रिटर्न दी है, तो कौन कौन शेयर है उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। अगर यहाँ पे कंपनी की बात करें मल्टी बैगर पेनी स्टॉक 2023 में जो अच्छी खासी परफॉर्म करके दिया और रिटेल इन्वेस्टर का मौज काट के दिया है। और बात करें पहला शेयर जो मेरा है उसके ऊपर हम बात करेंगे, तो मेरा पहला शेयर है वोडा आइडिया लिमिटेड के ऊपर, जो ये अगर महज आठ रुपया से लेकर सोलह सत्रह की जर्नी बहुत ही ज़बरदस्त रही है। दूसरे शेयर की अगर बात करें दो हज़ार दो हज़ार तेईस की, तो दूसरा शेयर है रिलायंस पावर, जो 2023 में नौ रुपया से लेकर अच्छी खासी गैप देकर और रिटेल इन्वेस्टर का मौज काट दिया है। और बात करें ये कंपनी देखें नौ रुपया से लेकर ये तेईस की जर्नी बहुत ही अच्छी रही है। और यहाँ पे तीसरा शेयर के बात करें, तीसरा शेयर यहाँ पे देख सकते हैं जो महज दस रुपया तेईस पैसा पर ट्रेड कर रही थी, उसके बाद ये अच्छी खासी रही। यहाँ पे सॉरी यहाँ पे तीन रुपया सड़सठ पैसा पर ट्रेड कर रही थी और दस रुपया तेईस रुपया तक गई, जो बहुत ही अच्छी रही है। और चौथा शेयर यहाँ पे इंटेक की बात करें, यहाँ पे 2023 में जो रही दो रुपया ऑलमोस्ट ऑन फिगर में ढाई रुपया थी और वहाँ से नौ रुपया की जर्नी बहुत ही ज़बरदस्त रही 2023 में। और यहाँ पे एक पांचवा शेयर आती है इंडस्ट्री से, तो ये एक रुपया छियासठ तिरसठ पैसा पर ट्रेड कर रही थी, उसके बाद ये चार रुपया पचपन बासठ पैसा तक गई और एक अच्छी रिटर्न मल्टीबैगर साबित होके दी। एक छठा शेयर की बात करें, यहाँ पे एक B B S E L L O की बात करें, जो चार रुपया छिहत्तर पैसा की शेयर थी और ये छः रुपया अगर बात करें कंपनी ये सोलह रुपया बीस पैसा तक गई, जो 2023 में एक मल्टीबैगर कंपनी साबित हुई। और सातवां शेयर की बात करें केनविन की, तो ये आठ रुपये चार रुपया पे ट्रेड कर रही थी और वहाँ से चार रुपया से लेकर यह हाईएस्ट जो गई पंद्रह रुपया सत्तर पैसा पे। आठवां शेयर की बात करें इंडस्ट्रियल की बात करें, ये भी चार रुपया पाँच पचानवे पैसा ट्रेड कर रही थी, उसके बाद हाईएस्ट ये ग्यारह रुपया तक गई थी, दो ज़बरदस्त रही। और सुजलॉन एनर्जी की बात करें नम्मा शेयर जो दस रुपया पर पचहत्तर पैसा ट्रेड कर रही थी बावन की लोएस्ट और हाईएस्ट जो गई दो हज़ार तेईस में अड़तीस रुपया बीस पैसा तक, यानी ज़बरदस्त ग्रोथ रही। अगर अगर एनालिसिस फुल करें तो जो बावन की लोएस्ट रही छः रुपया पंचानवे पैसा थी, उसके बाद चौवालीस रुपया तक गई। यह ट्रेंडिंग टॉपिक 2023 की रही जो ढाई सौ परसेंट से अब की रिटर्न दी है। एक और शेयर है ग्लोबल टाइप का, और ये एक रुपया बयालीस पैसा की थी, उसके बाद ये जो हाईएस्ट जो गई थी कंपनी की अगर बात करें सॉरी जो लोएस्ट थी छियासी पैसा और हाईएस्ट तीन रुपया तैंतीस पैसा गई, जो ज़बरदस्त ग्रोथ की है। ये सब शेयर मार्केट में कभी कभार आती है मार्केट में और कब चली जाती पता भी नहीं चलता है। हमेशा रिटेल इन्वेस्टर को तब पता चलता है जब ये ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा शेयर प्राइस अप्रिशिएट हो चुका है, तब हम लोग वहाँ पे फ्रेश एंट्री, तब तक हमें रिटेल इन्वेस्टर के लिए देर हो चुका रहता है और वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, लॉस बुक करके मार्केट से निकल जाते हैं। और 2024 में कौन-कौन मल्टीबैगर साबित होगा इसके ऊपर हम एनालिसिस करेंगे और वीडियो भी लाएंगे और उसके ऊपर बात करेंगे। आई होप आप लोग यहाँ समझ सकते हैं कंपनी के साथ दोस्ती करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, बेसिकली आपका डिसीजन। आज के लिए इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।